हो सकता है कि तुम्हारे क्लास इलेवेंथ की मैथ का एग्जाम एक या दो दिन के अंदर कंडक्ट हो और तुमने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा। बिल्कुल परेशान मत हो, एकदम सही और सटीक वीडियो पे और सही टाइम पे क्लिक करा है, क्योंकि तुम परेशान मत हो। तुम बस एक चीज़ का वादा करो कि तुम इस वीडियो में एंड तक बने रहोगे और मैं वादा करता हूँ कि तुम्हारे पूरी की पूरी क्लास इलेवेंथ की मैथ को मैं इस वीडियो के अंदर कंप्लीट करा दूंगा। कंप्लीट कराने से मेरा मतलब है कि मैं तुम्हें वो सारी चीज़ें बता दूंगा जो कि तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा रेस्ट ऑफ द थिंग तुम्हारे ऊपर डिपेंड करती है कि तुम कितने मार्क को ग्रैब करना चाहते हो, कितना पोटेंशियल, कितना मेहनत और कितनी हार्डवर्क तुम उसके अंदर इंक्लूड करते हो, वो तुम्हारे पे डिपेंड करता है। तो मैं स्टार्ट करूंगा इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट। तो हम आ चुके हैं अपनी मेन शीट पे, जहां पर तुम्हारी सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लिखा हुआ है। लेकिन अगर तुम अभी भी इसको मजाक में ले रहे हो, उड़ा दो धुएं में अपनी क्लास इलेवेंथ को, फेल हो जाओ, कोई टेंशन नहीं है। रिजल्ट का डेट आएगा, माँ बाप दुखी होंगे, तुम लोग दुखी होगे, परेशान होगे, कोई टेंशन की बात नहीं है। बट अगर सीरियस हो तो बने रहो, ठीक है। सबसे पहली बात, अपने सिलेबस को अच्छे से जान लो। हम्म, सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट काम है। अगर तुम्हें ये भी नहीं पता कि तुम्हारा सिलेबस के अंदर क्या क्या आने वाला है, सबसे पहला काम है सिलेबस को जान लो। अधिकतर बच्चों ने जान लिया होगा, बहुत अच्छी बात है, नहीं जाना अभी जान लो, तुम्हारे पास टाइम है। दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तुम्हें पहले कोई लेक्चर्स को नहीं देखना, कुछ चीज़ को मत देखना। सबसे पहला काम है तुम्हें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखना है। पूरे यूट्यूब पे किसी का मत देखना, मैं तुम्हें डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक दूंगा जिसके अंदर मैंने तुम्हारे सारे के सारे अलग-अलग स्कूल के, चाहे आपके दिल्ली के स्कूल हो गए, चाहे आपके अलग-अलग जो बड़े-बड़े टाइप के स्कूल हैं, सबके पेपर को निकाल करके एनालिसिस करने के बाद मैंने तुम्हारी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मेक करा है। इसके अंदर तुम्हें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल रहे हैं ना, वो डेफिनेटली तुम्हारे रिपीटेड है और इसके अलावा बाहर से शायद ही वो दे पाएंगे। अगर कोई बाहर वाली किताब को वो यूज़ करते हैं तो उसके भी क्वेश्चन मैं आपको दूंगा, लेकिन रुक जाओ। एनसीईआरटी के जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर तुमने एनसीईआरटी नहीं पढ़ी है तो सिर्फ इतने क्वेश्चन को भी कर लोगे तब भी तुम्हारे लिए इनफ है। विश्वास करके देख लेना, ये क्वेश्चन तुम्हारे लिए इनफ होंगे एनसीईआरटी के अंदर। सबसे पहला काम है। दूसरा काम, mind maps. अभी के टाइम पे तुम्हारे पास पूरी किताब को देखने का टाइम नहीं है। तुम्हें मैं mind maps नीचे डिस्क्रिप्शन में दूंगा, जहां से तुम अभी रुक जाओ, अभी अगर लिया तो पाप लगेगा, फेल हो जाओगे। सुन जो मेरी बात, मैं मज, मजाक कर रहा हूँ, ठीक है, सीरियस मत लेना, सब पास हो गए, सब 95% लाओगे। बट बात होती है ना इंपॉर्टेंट, इग्नोर करने की कोशिश करते हैं बच्चे। सुनो, माइंड मैप के अंदर तुम्हारे क्या क्या चीज़ें मैं बता देता हूँ। माइंड मैप के अंदर तुम्हें वो सारे के सारे फॉर्मूलेस छोटी फॉर्म के अंदर, एक या दो पेज के अंदर तुम्हारे चैप्टर्स कंप्लीट हैं। सोचो कितनी लेजेंड वाली बात है यार तुम्हारे लिए। तुम्हारे जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत ही ईजी फॉर्म के अंदर लिखे हुए हैं, एक से दो पेज के अंदर। तुम्हारे लिए एकदम लेजेंड, अल्ट्रा लेजेंड वाली बात है, बहुत अच्छी बात है। तो उसको ज़रूर निकाल लेना, क्योंकि अगर तुम्हें रिवाइज़ करना होगा, पेपर देने जा रहे हो, तो उस टाइम पे तुम्हें बहुत काम आएंगे तुम्हारे जो mind maps है, बहुत काम आएंगे, बहुत ज़्यादा काम आएंगे। अब आता है previous year question. भाई एक काम करना, सीबीएसई के साइट पे जा करके previous year question को डाउनलोड कर लेना। यार तू पागल है, क्लास इलेवेंथ का कहाँ मिलता है?
सॉरी मैं मजाक कर रहा था। आपके previous year question तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। यस, डिस्क्रिप्शन में तुम्हें शॉर्ट, वेरी शॉर्ट, लॉन्ग और लॉन्ग वन, ये सारे टाइप के क्वेश्चन तुम्हें डिस्क्रिप्शन में, वीडियो में मिल, मतलब डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट के हैं, तुम्हें एक पैसा खर्चा करने की जरूरत नहीं है। क्लास ट्वेल्व में भी तुम्हारे लिए मैं ऐसी ऐसी चीज़ें लेकर के आऊँगा जिसको सुन करके और देख करके तुम लोग पागल हो जाओगे। तुम कहोगे यार तू तो भाई तू तू कहाँ था इतने दिन, तू तू बहुत भाई तेरे को गले लगाना है, तेरे से मेरे को हाथ मिलाना है, क्या आराम से बाद में करेंगे। पहले तुम क्लास इलेवेंथ की मैथ्स में अच्छे मार्क्स लेकर के आओ, वही मेरे लिए तुम्हारे लिए हाथ मिलाना है, वही तुम्हारा गले मिलना है, वही है मेरे लिए सब कुछ, ठीक है। तो previous year question तुम्हें नीचे मिल जाएंगे, इन क्वेश्चन को तुम कर सकते हो प्रैक्टिस के फॉर्म में। पहले एनसीईआरटी के क्वेश्चन करना, फिर करना previous year question को। अगर तुम एनसीईआरटी कंप्लीट कर ले तो मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि मोर देन इनफ तुमने काम कर लिया। अगर तुमने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा था, previous year question कर ले तब तो तुम राजा बन जाओगे अपनी क्लास इलेवेंथ की मैथ्स के, और डेफिनेटली तुम बहुत अच्छे मार्क को स्कोर करके आओगे। इसके बाद नाइट आउट तुम्हें प्रैक्टिस करते रहनी है, लाइव लेक्चर को, क्विजेस को, मेंटी क्विजेस को, इनको स्किप करने की कोशिश करना, रादर देन कोई चलाता भी नहीं है। क्लास इलेवेंथ को सब भूल चुके हैं जितने, अब मुझे पता है तुम लोग क्या करोगे, तुम बहुत बहुत गड़बड़ करते हो। तुम करोगे, अब क्लास ट्वेल्व में पहुंच रहे हो, सब क्लास ट्वेल्व का कंटेंट बनाते हैं, तब तुम्हें मिल जाएगा, तब तुम भाई को फिर उतना फोर्स नहीं, मतलब ध्यान नहीं दोगे, लेकिन दोगे। मेरे को इग्नोर नहीं कर सकते तुम, किसी भी कंडीशन में नहीं कर सकते, क्योंकि तुम्हारा यार क्लास टेन से एक साथ बन चुका है, ठीक है। तो तुम इग्नोर नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी कह रहा हूँ कि विश्वास करो कि नेक्स्ट टाइम जो क्लास ट्वेल्व होगी हमारी, उसके अंदर हम फोड़ देंगे। और नाइट आउट प्रैक्टिस करते रहना, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा क्लास।